इंडियन काउंसल अउस एस्टलोजिकल साइंसेस जो चिन्नई में रिजिस्टर्ड है और जिसका निर्मान डाक्टर वीवी रमन द्वारा किया गया उसके पूर्वी दिल्ली इस दिल्ली चैप्टर द्वारा सत्रा जन्वरी से पुना जोतिश के लिए डिप्लोमा जोतिश प्रवीन के लिए नई क्लासिस आरंभ हो रही हैं जो वर्थमान स्थिति अनुसार आउन लाइन और आफ लाइन दुन्नों ही प्रकार से चलेगी और जो आफ लाइन क्लासिस हैं जैसे इस्तिति के अनुसार मयो इंटरनेशनल स्कूल जो के पड़ड़ गंज आईपी एक्स्टेंशन में है नियर सीबी आई ऑफिस के पास है वहां पर चलती थी और अभी करुना के कारण कक्षाई बंध होने के कारण वो नहीं चल रही प्रंतु हमारी जो कक्षाई हैं ओन लाइन पर राता रवीवार और चनीवार को साई तीन से छे बजे के बीच में बड़ी रेगुलर चल रही हैं और हमारे इस सेंटर में पामिस्ट्री वास्तू निमरालजी और नारी जो तिश्की भी अलग अलग कक्षाई जो हैं वो चलती हैं वर्तमान में हमारा जो अभी जो प्रीक्षा भी देगा वो हमारा जो परवीन वन का परवीन वन का जो एक हमारा ग्रुप था वो अभी एक्जामीनेशन के लिए तैयारी कर रखी हैं दिखिए बारतिय जोतिश अनुसंदान जो के हमारे प्राचीन ग्रंथों ब्रत प्राशर होरा शास्त्र या हमारे जितने वेद हैं वेद शास्त्रों के अनुसार अपनी जोतिश शिक्षा का पठन पाठन या उनकी शिक्षा देता है इसी संदर्व को ध्यान रखते हुए हमारा जो जोतिश प्रवीन का पाठे करम है बड़ा ही एक क्लासिकल सा बनाया गया है इसमें शुरु शुरु में इस प्रकार के शास्त्रों का भी अधियन कराया जाता है जो के हमारे जीवन में जोतिश की एक जोत जले और जिसके अनुसार हमारे एक पाठे करम में उन-उन विदाओं को हम पढ़ाते हैं जैसे theory of astrology, theory of astrology में astrology का उधिवन कैसे हुआ और उसी उधिवन में जोतिश की कितनी कितनी बरकार की विदाओं बनी और इसका एक chronological सहित कैसे अरम हुआ हमारे 18 जो रिशी थे उनकी astrology में के contribution रही और classical विदिती के अनुसार हम लोग भरग प्राशर होरा शास्तर को अध्यन कराने का परियास करते हैं और उसी भरग प्राशर होरा शास्तर को हम एक modern context में लेकर उसका अध्यन कराने का परियास करते हैं फिर value and use of astrology ऐसी नहीं के केवल astrology को crime करा दिया जाता है रटा दिया जाता है बार अराशियों के नाम बता दिये उनके स्वामी बता दिये और हमारा course पूरा हो गया ऐसा नहीं इसमें value and use of astrology आफ्टर आल ये जो जोतिश है इसका हमारे डेली जीवन के साथ क्या संदर्व रहता है और इसकी हमारे जीवन में क्या value है इन सबका हम अध्यन ताके जो भी शिक्षा प्राप्त करने आता है उसके अंदर एक जोतिश की एक जोती जले और उसके लिए वो पढ़ने के लिए तयार हो इसके लावा astrology and modern sciences बहुत important है astrology and modern sciences जब हम astrology को modern sciences के साथ relate करते हैं तो इसका जो sphere है बहुत बढ़ जाता है और उसके अनुसार जो modern sciences में astrology related to chemistry astrology related to statistics astrology एक chronological study करते हैं और जिसमें हमारी सारी studies जो है data based होती हैं और उनीके अनुसार हम लोग करते हैं और जो सबसे एक important हम अपने विद्यार्थियों को एक सिक्षा देते हैं वो astrology and karma theory ये जो astrology का karma के साथ हमारे past karma बर्तमान और जो प्रारब्ध है उसको हम किस प्रकार से जोतिश के साथ जोड़ने का प्रयास करते हैं ये हमारे कर्म रहस ही है जो हमारे जीवन में अलग अलग प्रकार की गटनाई लाने का प्रयास करता है और इसके साथ जो हम astronomy ख़गोल शास्तर को भी पढ़ाते हैं और ख़गोल शास्तर को पढ़ाते समय अब ये ध्यान रखते हैं कि हम जो के astronomy related to astrology जो के astrology से ज़्यादा related रहती है उसी का अध्यान करते हैं and most important is that astrology and manovigyan astrology और manovigyan तो ये एक course का आपके उपर इतना impact पढ़ता है इतना impact पढ़ता है कि व्यक्ति के अंदर जोतिश के रहस से जानने की जाक्षा पैदा होती है और उसी को लेकर वो अपनी studies को आगे लजाने का परियास करता है और जैसे मैंने बताया कि हमारे subject में क्योंकि अगर astronomy है तो जोतिश है अगर astronomy का ग्यान हमें जोतिश से समंदित मिलता है तो हमारे ज्यान में ग्रहों के बारे में और ये जो planetary system है ये इसका हमारे उपर क्या परभाव पड़ता है अर्थ क्या है, स्काई क्या है, राहु के तू क्या है, ये ग्रैस क्या है, उपग्रैस क्या है, नक्षत्राज क्या है, इक्वेटर क्या है, लोंगी चूड्स क्या है, अक्षांच क्या है, और आयरांच क्या है, और जोडे कॉंचिलेशन, और इन सब का हम अध्यन करने का प्र बोतिश का ज्यान अपने विद्यार्थियों को देते हैं, that is about पंचांग, पंचांग क्या है, पंचांग के जो पांच अंग हैं, उनका हमारे डेली जीवन से क्या संबंध है, तिथी कैसे परिवर्तन होती है, नक्षत्र, अमुक नक्षत्र किस समय तक रहेगा, चंदरमा कौ कौन सी राशी में परवेश करेगा, चंदरोल दे, कितने बजे होगा, सूरिय, कितने समय उदे होगा, तो एक बहुत ही व्यापक, हमारा जो टाइम टेबल है, या हमारा जो सिलिवस है, वो अन, जो के आप देखेंगे, कि आज काल जोतिश पढ़ाने के के इंसी चूड सार हैं, जो कहते हैं के पंदरा दिन में आपको जोतिश पना देंगे, या दो महिने में जोतिश पना देंगे, जोतिश मार्टरन बना देंगे, जोतिश गुरू बना देंगे, ऐसा नहीं है, हमारा यही उदेश रहता है, कि जो भी विद्यार्थी हमारे संपर्क में आएं, उ को हम जोतिश का पूरन रूप से उनको अध्यान कराए हमारे शास्त्र क्या कहते हैं हमारा बर्मांड क्या कहता है हमारे कर्म क्या कहते हैं और उनका जो reflection हमारे पंचांग में कैसे आता है पंचांग को समझने की एक बहुत व्याबक विदी का हम लोग students के साथ वर्नर करते हैं और पंचांग के एक-एक अंग को किस प्रकार आप consult करेंगे और उसके अंदर किस-किस प्रकार की विदाए हैं इन सब का भी हम अध्यान करने का जो है प्रयास करते हैं और इसी में ही अब आप देखेंगे कि जो हमारा एक mathematical जो गनित जोतिश है ये भी अपने आप में एक बहुत important है गनित जोतिश माना कि आजकल के जो जोत्शी है बहुत computer के उपर depend करते हैं अपनी सभी परकार की arithmetic की समस्याओं को solve करने के लिए foreign computer का use करते हैं बहुत अच्छी बात है प्रन्तु ये computer से भी कुंडली का कैसे निर्मान होता है आप ascended या लगन किस प्रकार निकालेंगे उसकी क्या विदी है और जो हमारे astrological time measures है Sunrise calculation, Sunset की calculation, casting of the horoscope with modern calculation and traditional methods ये सब हम विद्यार्थियों को बताने का प्रयास करते हैं ये houses क्या है, भावाज क्या है और casting of जनम कुंडली ही नहीं उसके साथ साथ विद्यार्थियों को शोड़स वरग की जिनको हम वरग कुंडलिया कहते हैं, डवीनल चार्ट कहते हैं उनका भी उनको भ्यावक अध्यान किया जाता है केवल जनम कुंडली दवारा ही जोतिश को हम लोग अध्यान करना नहीं सिखाते, प्रंतु उसके साथ-साथ आप देखेंगे के विद्यारतियों को हम लोग जो हमारी वर कुंडलीया है, शोडस जो के 16 परकार की कुंडलीया है, जो हमारे जीवन के एक-एक अंग को आगे बत ये है कि एक बहुत ही व्याबक हमारा टाइम टेबल है और टाइम टेबल के अनुसार हमारा सिलेबल जो है बहुत स्टूडेंट्स की समस्यां को देखता हुआ, स्टूडेंट्स की रुची को देखता हुआ, स्टूडेंट्स की शिक्षा को देखते हुए हम लोग अपना सार जो अध्यान है बच्चों को समरपन करते हैं और पहले ही संतर में जब फर्स मिस्टर में आप लोग चकित होंगे कि फलित जोतिश क्योंकि सब कुछ अध्यान करने के बाद हमें जिस चीज का एक अध्यान करना पड़ता है वो है फलित जोतिश जो भी हमने कुंडलियां बना तो उनको अध्यान करके हम फलित कैसे करेंगे और फलित करने के क्या नियम्स है राशियां क्या है उनके क्या क्रेक्टर स्टिक्स है वो कौन-कौन सी राशी काल पुरश को कौन-कौन से अंग को डिल करती है और उसके कौन-कौन से जीवन को वो दिखाने का प्रयास करती है और ग्रह क्या हैं जो नौ ग्रह हैं वो किस प्रकार से कालपुरश के जीवन में उनका जोगदान है कौन सा ग्रह व्यक्ति के कौन से भाग को डील करता है शिक्षा का कौन सा ग्रह है आयू का कौन सा ग्रह है पतनी का कौन सा ग्रह है इन सब का व्यापग डिसकेशन द्वारा इन सब का अध्यान करने की सब करते हैं इसके साथ साथ दशा अंतरदशा की कैलकुलेशन दशा की कैलकुलेशन अंतरदशा की कैलकुलेशन और उनके साथ आप देखेंगे के अंतरदशा की कैलकुलेशन वो भी हम इसमें से देखने के दशा अंतरदशा की व्यापक गन्ना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है चार भागों में लेते हैं, दशा, अंतरदशा, पर्चेंतरदशा और सूक्षम दशा और उनके अनुसार फिर हम अपनी जीवन में आने वाली घटनाओं का निर्ने करते हैं और इसी के साथ साथ हम फॉस्स स्मिस्टर में हम आयूर दे, आयू और जो हमारे मारकाज हैं, उनको भी जो कुंडली में how to calculate मारकाज, जो हमारे जीवन में कश्टकारी ग्रह होते हैं, उन सब को भी किस परकार से हम अध्यान करते हैं और calculation of आयू, आयू खंड की calculation भी हम लोग इसमें करने का सिखाते हैं और उसके अलावा परते ग्रह के लिए कौन-कौन से मुख ग्रह हो सकते हैं और इसके साथ साथ बहुत चंदर द्वारा निर्मत योगास, सूर्य द्वारा निर्मत योगास और लगं द्वारा निर्मत योगाओं का भी, हम first semester में ही अध्यान कराने का प्रयास करते हैं इसके साथ साथ राज योगास, विपरीत राज योगास और अधर प्रकार के भी जो हमारे हाँ योगास बनते हैं उनका भी हम अध्यान करते हैं तो हमारा अभी प्राह ये हुगता है कि जो भी विद्यारती हमारे से प्रथम स्मिस्टर को पास करके सेकंड़ स्मिस्टर में जाती हैं तो वो अपने आप में जितना भी गनित जोतिश है, समान्य जोतिश है, करमात्योरी है, ग्रहों के बारे में ग्यान, राशियों के बारे में ग्यान इन सब में वो सक्षन हो ताके सेक्ट स्विस्टर में जो हम फुल सिस्टम और प्रेडिक्शन जिसको हम अपना कहते हैं डिली नेशन और डाइनिमिक कन्फिग्रेशन के एक होरोस्कोप का व्यापक स्टडी आप किस प्रकार से करेंगे, किस प्रकार से दशा को ध्यान रखते हुए, अंतर दशा को ध्यान करते हुए, योगों का ध्यान करते हुए और अपने वर कुंडलियों का ध्यान करते हुए आप किस प्रकार से अपनी हरोस्कोप से आने वाली गठनाओं का वर्नन कर पाएंगे और इसी के साथ अब आप देखेंगे यहां दशा का संधर्व आता है वहां पार ट्रांजिट्स का भी जो गोचर ग्रह होते हैं जो गोचर स्थिती होती है उनको भी अधन करने का प्रयास करते हैं क्योंकि गोचर ग्रहों का वर्तमान में मारे जीवन में बहुत भात्व हो जाता है तो इस प्रकार से ग्रह दशा और ये सब मिलकर और इतना ही नहीं आप हैरान होंगे आज शरीय होंगे कि हमारे सेकंड स्मिस्टर में ही जो छे मीने का होता है उसमें हम ताजिक ज जोतिश कहते हैं यह अपने आप में एक पूरण विदा है वर्षफल में हम लोग वर्षफल कुंडली का निर्मान बुद्दा दशा और उसमें यह अपनी योगनी दशा और वर्षफल के जो चौदा योग होते हैं उन सब का अध्यन करते हुए हम हमारा ये प्रयास रहता है कि जो हमारा विद्यारती परवीन परवीन में भी अगर वो अपने आपको इतना सक्षम कर ले कि वो कुंडली का हर प्रकार से वो अध्यन करके उसमें से चाहे वो जनम जनम कुंडली हो वर्ष कुंडली हो उन दोनों को मिला के कम से कम एक वर्ष के लिए एक वर्ष के ल और इतना ही नहीं मारे second semester में जातक को महूरत जो के अपने आत में एक पूरन ज्यान है महूरत की studies कराना महूरत के पहले नियम में नक्षत्र का क्या रोल है नक्षत्र की किया importance है नक्षत्र की क्या क्या संग्याई है और इसके साथ साथ ग्रह प्रवेश के महूरत जो हमारे शोडश महूरत है जनम से लेकर मृत्यूता के महूरत, सिक्षा के महूरत, यात्रा के महूरत और इसके साथ साथ जो विवा के दस दोशों का ध्यान करना वो भी करना और टोटल में जो हमारे 21 दोश है उनको उनका ध्य अध्यान करते हुए या उनका ध्यान करते हुए जो भी हम भूरत निकालते हैं तो उसका हम पूरन रूप से स्टूडेंट्स को ज्यान देने का प्रयास करते हैं. तो इस प्रकार से हमारा जो जोतिश परभीन जिसकी कलासिस 17 जनवरी से स्टार्ट हो रही हैं आप लोगों से अनरोध है कि अगर आप जोतिश का एक पूरन रूप से अध्यन करने के इच्छुक हैं तो आप हमारे हां हमारे सेंटर में आप कंटेक्ट करिए और कंटेक्ट के मैं आपको नाम बताता हूँ स्री सुनील शर्मा जी जो के हमारे चैप्टर के चेयर्मेन हैं उनसे भी आप कंटेक्ट करिए और उनका मैं आपको मुबाइल नंबर बताता हूँ 981 0034890 मैं आप से फिर से रिपीट करता हूँ 981 0034890 और हमारे चैप्टर के सेगरेटरी जी एंड ब्रामी जी भी हैं उनका भी मैं आपको मुबाइल नंबर बताता हूँ आप लिख लें 9810540174 ब्रामी जी का नंबर जो हमारे चैप्टर के सेगरेटरी हैं मैं फिर से रिपीट करता हूँ 9810540174 तो जो भी हमारे इस दिल्ली में यहां भारत के किसी कोने में भी अगर पूरण जोतिश सीखने के अगर आप इच्छुक हैं तो आप हमारे हां रिजिस्टर कराएं जहां आउन लाइन और आफ लाइन क्लासिज अभी भी चल रही हैं और आगे भी चलती रहेंगी ताके भारतिय जोतिश विज्ञान परिशद द्वारा इस दिल्ली चैप्टर द्वारा जो भी एक व्यापक हम जोतिश का ज्ञान देने का परसार करते हैं उनका भी आप लाव उठा सकते हैं मैं फिर से सभी जोतिश प्रेमियों से निवेदन करता हूँ के 17 तरीक से पहले पहले आप हमारे हां रिजिस्टर कराएं और फीस आदी बहुत सामान्य फीस हैं हम लोग पच्पन सौ रपया प्रती सत्र लेते हैं और क्लासीज हमारी ऑनलाइन और आफलाइन है नौर्मली इन क्लासीज का जो बहुत सुविदा जनक समय हमने रखा हुए है चनिवार और रविवार को तीन से छे जिसमें हम अध्यान में हर परकार की एक्जाम्पल्स दे कर हर परकार के संदर्ब देख कर तो सिक्षा देने का प्रयास करते हैं तो मेरी सभी जोतिश प्रेमियों से फिर आपसे एक अनुरूद है कि अगर आप जोतिश के रहस से जानना चाते हैं जो हमारा जोतिश है इसको मौडरन कंटेक्स्ट में पढ़ना चाते हैं तो आप हम जो है हमारा 17 जनवरी 2021 से आरम कोने जा रहा है और आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद, शीगर ही हम थोड़ी देर में जो हमारे और सलिवस हैं या और कक्षाई हैं, उनके बारे में भी अध्यान करेंगे, इतना ही नहीं के जोतिश प्रवीन के बाद हम आपको जोतिश के अध्यान से बंचित कर देते हैं, उसके बाद हमारी जो हैं अडवांस जोतिश की क्लासिश लगती हैं, जिनको हम जोतिश विशारत कहते हैं, उनके बारे में थोड़ी देर में आपको परिशे दिया जाएगा, धन्यवाद, बहुत-बहुत धन्यवाद, दशा अंतर दशा की व्यापक गन्ना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, दशा को अंतर दशा के विशे को हम चार भागों में लेते हैं, दशा, अंतर दशा, पर्चेंतर दशा और सूक्षम दशा और उनके अनुसार फिर हम अपनी जीवन में आने वाली घटनाओं का निर्ने करते हैं, और इसी के साथ साथ हम फॉस्स स्मिस्टर में हम आयूर्दे, आयू और जो हमारे मारकाज हैं, उनको भी जो कुंडली में हाउ टू कैलकुलेट मारकाज, जो हमारे जीवन में कश्टकारी ग्रह होते हैं, उन सब को भी किस परकार से हम अध्यान करते हैं, और कैलकुलेशन ओफ आयू, आयू खंड की कैलकुलेशन भी हम लोग इसमें करने का सिखाते हैं, और उसके अलावा परते ग्रह के लिए कौन-कौन से मुख ग्रह हो सकते हैं, और इसके साथ साथ बहुत चंदर द्वारा निर्मत योगास, सूरिय द्वारा निर्मत योगा हम फश्मिस्टर में ही अध्यन कराने का प्रयास करते हैं इसके साथ राजयोगाथ विपर्ीट राजयोगाथ और अधर प्रकार के भी जो हमारे हां योगाथ बनते हैं उनका भी हम अध्यान करते हैं तो अभी प्राइ ये हुठता है कि जो भी विद्यार्थी हमारे से प्रत्रम स्मिस्टर को पास करके सेकंड स्मिस्टर में जाते हैं तो वो अपने आप में जितना भी गनित जोतिश है समान्य जोतिश है, कर्मा थिवरी है ग्रहों के बारे में ज्यान, राशियों के बारे में ज्यान इन सब में वो सक्षम हो ताके सेक्ट स्विस्टर में जो हम फुल सिस्टम और प्रेडिक्शन जिसको हम अपना कहते हैं डीली नेशन डाइनिमिक कन्फिग्रेशन के एक हारो स्कोप का व्यापक स्टडी आप किस प्रकार से करेंगे किस प्रकार से दशा को ध्यान रखते हुए अंतर दशा को ध्यान करते हुए योगों का ध्यान करते हुए और अपने वर्ग कुंडलियों का ध्यान करते हुए आप किस प्रकार से अपनी हरो स्कोप से आने वाली गठनाओं का वर्नन कर पाएंगे और इसी के साथ, अब आप देखेंगे, यहां दशा का संदर्भ आता है, वहां का ट्रांजिट्स का भी जो गोचर ग्रह होते हैं, जो गोचर स्थिती होती है, उनको भी अध्यन करने का परियास करते हैं, क्यूंके गोचर ग्रहों का वर्तमान में, मारे जीवन में बहुत-भ भत्व हो जाता है तो इस प्रकार से ग्रह दशा और ये सब मिलकर और इतना ही नहीं आप हैरान होंगे आज शरीय होंगे के हमारे सेकंड स्मिस्टर में ही जो छे मीने का उठता है उसमें हम ताजिक जोतिश भी पढ़ाते हैं जिसको वर्षफल जोतिश कहते हैं ये अपने आ दशा और उसमें ये अपनी योगनी दशा और वर्षफल के जो 14 योग होते हैं उन सब का अध्यन करते हुए हम हमारा ये प्रयास रहता है कि जो हमारा विद्यार्थी परवीन में भी अगर वो अपने आपको इतना सक्षम कर ले कि वो कुंडली का हर प्रकार से वो अध्यन करके उसमें से चाहे वो जनम जनम कुंडली हो वर्ष कुंडली हो उन दोनों को मिला के कम से कम एक वर्ष के लिए एक वर्ष के लिए जातक को उसका जीवन फाल बनाने का भी प्रयास करें और इतना ही नहीं हमारे second semester में जातक को महूरत महूरत जो के अपने आत में एक पू मुहुरत की स्टेडीज कराना, मुहुरत के पहले नियम, नियम में नक्षत्र का क्या रोल है, नक्षत्र की क्या इपोर्टन्स है, नक्षत्र की क्या क्या संग्याएं हैं, और इसके साथ साथ ग्रह प्रवेश के मुहुरत, जो हमारे शोडश मुहुरत हैं, जनम से लेकर मृत प्रित्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्य तो इस प्रकार से हमारा जो जोतिश परभीन जिसकी कलासिस 17 जैनवरी से स्टार्ट हो रही हैं आप लोगों से अनरोध है कि अगर आप जोतिश का एक पूरन रूप से अध्यन करने के इच्छुक हैं तो आप हमारे हां हमारे सेंटर में आप कंटेक्ट करिए और कंटेक्ट क मैं आपको नाम बताता हूँ स्री सुनील शर्मा जी जो के हमारे चैप्टर के चेयर्मेन हैं उनसे भी आप कंटेक्ट करिए और उनका मैं आपको मुबाइल नंबर बताता हूँ 981 0034890 मैं आप से फिर से रिपीट करता हूँ 981 0034890 और हमारे चैप्टर के सेगरेटरी जी एन ब्रामी जी भी हैं उनका भी मैं आपको मुबाइल नंबर बताता हूँ आप लिख लें 9810540174 ब्रामी जी का नंबर जो हमारे चैप्टर के सेगरेटरी हैं मैं फिर से रिपीट करता हूँ 9810540174 तो जो भी हमारे इस दिल्ली में यहां भारत के किसी कोने में भी अगर पूरण जोतिश सीखने के अगर आप इच्छुक हैं तो आप हमारे हां रिजिस्टर कराएं यहां आउन लाइन और आफ लाइन क्लासेज अभी भी चल रही हैं और आगे भी चलती रहेंगी ताके भारतिय जोतिश विज्ञान परिशद द्वारा इस दिल्ली चैप्टर द्वारा जो भी एक व्यापक हम जोतिश का ज्ञान देने का परसार करते हैं उनका भी आप लाव उठा सकते हैं मैं फिर से सभी जोतिश प्रेमियों से निवेदन करता हूँ के 17 तरीक से पहले पहले आप हमारे हाँ रिजिस्टर कराएं और फीस आदी बहुत समान्य फीस हैं हम लोग पच्पन सौ रपया प्रती सत्र लेते हैं और क्लासीज हमारी ऑनलाइन और आफलाइन हैं नौर्मली इन क्लासीज का जो बहुत सुविदा जनक समय हमने रखा हुआ है चनिवार और रविवार को तीन से छे जिसमें हम अध्यान में हर परकार की एक्जाम्पल्स द देख कर तो सिक्षा देने का परियास करते हैं तो मेरी सभी जोतिश प्रेमियों से फिर आप से एक अनुलूद है कि अगर आप जोतिश के रहस से जानना चाहते हैं जो हमारा जोतिश है इसको मौडरन कंटेक्स्ट में पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे हाँ अपने आप अपने आपको रिजिस्टर कराईए और सत्र जो है हमारा 17 जनवरी 2021 से आरम कोने जा रहा है और आप सब का बहुत-बहुत धन्यवार शीगर ही हम थोड़ी देर में जो हमारे और सलिवस हैं या और कक्षाएं हैं उनके बारे में भी अध्यान करेंगे इतना ही नहीं कि जोतिश प्रवीन के बाद हम आपको जोतिश के अध्यान से बंचित कर देते हैं उसके बाद हमारी जो हैं अडवांस जोतिश की क्लासिश लगती हैं जिनको हम जोतिश विशारत कहते हैं उनके बारे में थोड़ी देर में आपको परिशे दिया जाएगा धन बहुत बहुत धन्यवाद.